दिल्ली के दिल में एक आधुनिक स्मार्ट शहर का प्रतिबिम्ब जिसका आकार है अध्भुत और सुविधाएं वर्ल्ड क्लास जो है तेजी से विकसित हो रहे नए भारत का नया प्रतीक दिल्ली की बहचान हमारा प्रगती मैदान अब अपने नए रूप में सभी के स्वागत को तयार है 3 नवंबर 1972 अंतराश्ट्रिय मेले एशिया 72 से शुरू हुआ प्रगती मैदान का सफर तब से लेकर आज तक ये स्थल बना कई एतिहासिक प्रदर्शनियों का हम सफर जब माननिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रित्व में देश तेजी से आगे बढ़ने लगा तो प्रगती मैदान के इंफरस्ट्रक्चर को भी 21 सदी के भारत के अनुरूप आधुनिक बनाने की जरूरत महसूस हुई ताकि नए भारत में बढ़े Ease of Doing Business और साथ ही Ease of Living देश की राजधानी में विश्वस्तरिय कायरकमों के लिए State of the Arts विधाय हो, Exhibition Hall हो इन बातों को ध्यान में रखते विए भारत सरकार निरंतर क्राम कर रही है और प्रगती मैदान में Redevelopment Project यह अपने आप में एक उधान बनने वाल है 123 एकड में बने इस Exhibition and Convention Complex की गिनिती शैंगाई और फ्रैंकफर्ट के जैसे विश्व के 10 Exhibition and Convention Centers में होगी जहां 54,000 वर्ग मीटर का Air Conditioned Convention Center और 3 Open Amphitheater बनाए गए है करीब डेल लाख वर्ग मीटर यानि 26 फुटबॉल फील्ड जितने कवर्ड एरिया में फैले प्रगती मैदान 2.0 में कुल 7 नए Exhibition Halls है इसके लेवल 3 पर बने हॉल में औस्ट्रेलिया के Sydney Opera House से भी अधिक 7,000 विजिटर्स बैठ सकते हैं भारत की अध्यक्षता में आयोजित G20 के राष्ट्रा ध्यक्षों की मेजबानी का गौरवपूर्ण अवसर भी इस Convention Center के Summit Room को मिलेगा यहां 116 देशों की International Solar Alliance का प्रतीक सूर्यद्वार है 0 से 10 तक भारतिय विज्ञान की गथा सुनाते प्रगती चक्र है विश्व संरचना का आधार दर्शाते पंच महाभूत है भारत द्वारा विश्व को समर्पित योग भी है देश के विभिन प्रांतों से ली गई चुनिंदा सामगरी और कलाओं के समविश्रन से बना IECC का ये भव्य रूप अपने आप में एक भारत श्रेष्ट भारत का उत्तम उदाहरण है एक तरफ जहां इस Center में बड़े International Events होंगे वहीं हमारे देश के छोटे उद्यमी, अन्नदाता और कारीगरों द्वारा वोकल फो लोकल का ये मंच भी होगा भविश्य में यहां होने वाले आयोजन भारत को विश्व की पाँचवी से तीसरी बड़ी अर्थ विवस्था बनाने में बड़ी भूमी का निभाएंगे सभी आधुनिक सुविधाओं और लेटिस टेकनोलोजी सपोर्ट से परिपूर्ण IECC, Luxury, Flexibility, Logistical Viability और Safety का एक अनोखा संगम है जहां व्यापार को बढ़ावा मिलेगा और संभावनाओं के अनेक द्वार खुलने से रोजगार स्रिजन भी होगा अतिथी देवो भवह की भावना लिए हर भारतिय का प्रतनिधित्व करता ये कन्वेंशन सेंटर G20 के देशों के स्वागत के लिए और बसुधैव कुटुम्बकम के सिधान्त का मंच बनने के लिए तैयार है जिसे आज माननिय प्रधान मंत्री देश को समर्पित कर रहे हैं